हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे वीडियो में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम 10.1 यानी कि आपका ज्योमेट्री शुरू करने वाले हैं। इसमें जो आपका ऑब्जेक्टिव जो पूछा आता है तो कुछ इसमें आपका रिलेटेड होगा, ठीक है। तो उसके पहले हम कुछ इस तीन बिंदु को हम जान लेंगे जो कि आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एम आई क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव में पूछे आते हैं। तो इसमें क्या कह रहा है इसे पहले हम समझेंगे, फिर इसे हम ध्यान में रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला गया है, छेदक रेखा। छेदक रेखा हम किसे कहेंगे तो ये आपको जानना है। तो यहाँ पे क्या लिखे हैं हम, एक रेखा जो वृत्त वृत्त को दो भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है वृत्त की छेदक रेखा कहलाती है। यहाँ पे क्या कहा गया है कि एक रेखा जो वृत्त को, एक वृत्त हम बना लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये आपका एक वृत्त हो गया, ये वृत्त हो गया। और क्या बोला गया है, दो भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, दो भिन्न बिंदुओं पर क्या करती है, काटती है। एक बिंदु ये और एक बिंदु ये, क्या कर रहा है, काट रहा है। इसको क्या कर रहा है, ये काट रहा है। तो एक यहाँ पे काट रहा है, एक यहाँ पे काट रहा है, तो दो भिन्न बिंदुओं पर काटती है, इसे हम क्या कहते हैं, छेदक रेखा कहते हैं, ठीक है। इसे कहेंगे हम क्या, छेदक रेखा, ठीक है, इस वाले को, क्योंकि दो बिंदु पर काट रही है। समझ गए होंगे आप फिगर में। अब अगला हम देखते हैं, ये आपके ऑब्जेक्टिव में पूछे जाएंगे, ठीक है, कि छेदक रेखा यानी कि दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती रेखाएं क्या कहलाती है, तो छेदक रेखा कहलाती है। इस टाइप से पूछे जाएंगे, ठीक है। आगे क्या है, स्पर्श रेखा। स्पर्श रेखा आप लोग जानते होंगे, फिर भी एक बार देखेंगे। वह रेखा जो वृत्त से केवल एक ही बिंदु पर मिलती है वृत्त की स्पर्श रेखा कहलाती है। यहाँ पे एक वृत्त है और यहाँ पे क्या बोला गया है कि केवल एक ही बिंदु पर मिलती है। वृत्त पर क्या हो रहा है, ये सिर्फ एक बिंदु पर ही मिल रहा है, सिर्फ यहाँ पे, तो इसे हम क्या कहेंगे, सॉरी, एक ही बिंदु पर मिल रही है, इसे कहेंगे हम स्पर्श रेखा, ठीक है। और इस वाले इस वाले सवाल में यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका कि ये जो आपका रेखा है, यहाँ जो बिंदु है, ठीक है, जो एक बिंदु पर काट रहा है वो क्या कहलाएगा, स्पर्श बिंदु। तो एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। वह रेखा जो वृत्त से जो वृत्त से केवल एक ही बिंदु पर एक ही बिंदु पर मिलती है, सिर्फ एक ही जगह पर ये मिल रही है, वृत्त की स्पर्श रेखा कहलाती है, ठीक है। और यहाँ पे स्पर्श बिंदु, जिस बिंदु पर स्पर्श रेखा वृत्त पर मिलती है, जिस बिंदु से स्पर्श रेखा वृत्त पर मिलती है वह स्पर्श बिंदु कहलाती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग फिगर में समझ गए होंगे, ये क्या हो गया आपका स्पर्श बिंदु, ठीक है, और ये आपका स्पर्श रेखा हो गया। और जिस बिंदु पर ये वृत्त पे आ रहा है वो स्पर्श बिंदु हो गया, ठीक है, समझ गए होंगे आप लोग। अब हम सवाल में चलेंगे। Six ten point one ten point one में जो है आपका सिर्फ वृत्त से रिलेटेड सब जो भी होगा सवाल आपका सब वृत्त से रिलेटेड होगा, ठीक है। तो उसके पहले आपका टेन पॉइंट वन में जो है आपका कुछ सिर्फ ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा और कुछ नहीं। तो यहाँ पे हम देखेंगे आपका टेन पॉइंट वन का है, इसे यहाँ पे देखेंगे, ठीक है।
तो यहाँ पे क्या बोला गया है, आपका एक नंबर सवाल में दिया हुआ है कि एक वृत्त की कितनी स्पर्श रेखाएँ हो सकती है। एक वृत्त की, यहाँ पे हम वृत्त बनाएँगे और यहाँ पे कितनी इसकी जो है कितनी स्पर्श रेखाएँ हो सकती है। तो इसका आंसर क्या आएगा आपका कि अनंत। अनंत यानी कि अनेक, अनेक हो सकता है। कैसे कि स्पर्श रेखा यहाँ से भी हो सकता है, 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 यहाँ से हो सकता है, ठीक है। यानी कि इसका अंत है ही नहीं, हम इसको कहीं से भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका अनंत। एक वृत्त की कितनी स्पर्श रेखाएँ हो सकती है, तो अनंत, ठीक है। अब हम आपका दूसरा नंबर सवाल करेंगे। इसमें क्या बोला गया है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ठीक है। रिक्त स्थानों की क्या बोला गया है कि पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पे क्या बोला, किसी वृत्त की स्पर्श रेखा, ठीक है, किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है। तो यहाँ पे हम समझेंगे थोड़ा सा, किसी वृत्त पर स्पर्श रेखा, ठीक है, क्या बोला गया है, स्पर्श रेखा उसे बिंदुओं, बिंदुओं, तो कितने बिंदु यहाँ पे बन रहे हैं, सिर्फ एक बिंदु, एक बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है, सिर्फ एक बिंदु पर। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपका, यहाँ पे भरा जाएगा आपका एक। अब पढ़ते हैं, किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं, वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को कहते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला, वृत्त को किन्हीं दो बिंदु पर प्रतिच्छेद, दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा क्या, इसे हम क्या कहते हैं, तो आपको हम बताए थे अभी कि इसे हम क्या कहते हैं, छेदक, छेदक रेखा कहते हैं, ठीक है। अभी आपको बताया था हमने। तो यहाँ पे वही करना है, यहाँ पे क्या लिखिएगा, छेदक, छेदक रेखा, ठीक है। यहाँ पे लिख लेते हैं छेदक रेखा, ठीक है, छेदक रेखा कहते हैं। अब नेक्स्ट, एक वृत्त की समांतर स्पर्श रेखाएँ हो सकती है। एक वृत्त की समांतर स्पर्श रेखाएँ हो सकती है, इसे भी हम यहाँ फिगर समझते हैं। एक वृत्त की समांतर, समांतर कैसा होता है हमारा कि ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर, इसे हम क्या कहेंगे, समांतर कहेंगे, ठीक है। ये क्या है, समांतर, ये इसके बराबर है। तो यही चीज़ में क्या बोला, वृत्त में, वृत्त में बोला जा रहा है कि वृत्त की समांतर स्पर्श रेखाएँ हो सकती है। तो वृत्त पर, वृत्त पर जो है आपका दो, दो समांतर स्पर्श रेखाएँ हो सकती है। कैसे, एक ऐसे, एक ऐसे, ठीक है। और हम, हमको यहाँ पे ध्यान रखना है कि स्पर्श रेखा जो समांतर रेखा जो होता है हमारा ऐसे नहीं होता है, ठीक है, सिर्फ ऐसे होता है। तो ऐसे और ऐसे, ऐसे नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ये कितने बन रहे हैं, दो, मात्र दो बन रहे हैं, ठीक है। इसे कहेंगे हम समांतर, ये इसके बराबर है, तो ये हो गया समांतर, तो कितने, दो।
दो समांतर स्पर्श रेखाएँ हो सकती है, जो इसके बराबर आ जाए वो समांतर रेखाएँ होगा। अब नेक्स्ट, वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु हो सकते हैं। क्या बोला गया? वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा, वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु को कहते हैं। स्पर्श रेखा का जो बिंदु है इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम स्पर्श बिंदु भी कहते हैं। स्पर्श, ये स्पर्श रेखा का जो बिंदु है उसे हम क्या कहेंगे? स्पर्श बिंदु कहेंगे। तो यही चीज़ हमको यहाँ पर लिखना है, स्पर्श बिंदु, ठीक है, स्पर्श बिंदु, ठीक है। तो यहाँ तक आप लोग समझ चुके होंगे। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन, सवाल नंबर तीसरा, ये दूसरा था, अब हम तीसरे को देखेंगे। आपका चार तक क्वेश्चन है, तो सवाल नंबर हम तीसरे को देखेंगे, ठीक है। तो देखते हैं। तो अब हम सवाल नंबर तीन को सॉल्व करेंगे। ये क्या, ये जो क्वेश्चन है आपका बहुत ही एम आई क्वेश्चन है। ये ऑब्जेक्टिव में दो नंबर, दो नंबर क्वेश्चन में आपको कई बार पूछे गए हैं, आप पूछ भी सकते हैं। तो सवाल बहुत ही ईजी है, ये सवाल ऑब्जेक्टिव टाइप का है, दिख रहा है, चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, ठीक है। तो इसमें बनाना क्या है, कैसे है, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला गया, फाइव सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त, तो जो हमको यहाँ पे कहा जा रहा है उसके अनुसार हम फिगर बना लेंगे, ठीक है। तो पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त, एक यहाँ पे वृत्त है, तो ये आपका एक वृत्त हो गया जिसका त्रिज्या कितना है, ये तो मान चलते हैं कि ये आपका त्रिज्या हो गया। त्रिज्या क्या होता है हमारा, आधा होता है, तो हम मान के चलेंगे कि ये त्रिज्या है पाँच सेंटीमीटर का, ठीक है, वृत्त का त्रिज्या। तो और क्या बोला गया है, वृत्त के बिंदु P पर, इसको हम बिंदु P मान लेंगे, ठीक है। वृत्त के बिंदु P पर स्पर्श रेखा, यहाँ से स्पर्श रेखा, ठीक है, यहाँ से इस बिंदु से स्पर्श रेखा पी क्यू, यहाँ से स्पर्श रेखा आपका बना, ठीक है, पी क्यू, पी क्यू केंद्र ओ से, इसको केंद्र, ठीक है, त्रिभुज का, सॉरी वृत्त का केंद्र क्या होता है ये, और ये कितना बताया गया है ओ, तो वृत्त के केंद्र ओ से जाने वाली एक रेखा से बिंदु क्यू पर इस प्रकार मिलती है, इस प्रकार मिलती है, यानी कि यहाँ हमको मिला देना है, ठीक है। मिलती है कि ओ क्यू बारह है, कि ओ क्यू बारह है, बारह सेंटीमीटर, तो पी क्यू, पी क्यू की लंबाई ज्ञात करें, ठीक है। सवाल आप लोग समझ गए होंगे, एक बार फिर से पढ़ते हैं। फाइव सेंटीमीटर सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के बिंदु P पर स्पर्श रेखा पी क्यू केंद्र ओ से जाने वाली, केंद्र ओ से जाने वाली रेखा से क्यू बिंदु जो है इस प्रकार मिलती है कि ओ क्यू बारह है, और ये आपको बता ही दिया है, और ये आपको ज्ञात करना है, ठीक है।
सवाल बहुत ही सिंपल था, आपका ऑप्शन दिया हुआ है कि इसमें से क्या होगा। तो यहाँ पे आप लोग एट पॉइंट पढ़े होंगे आप लोग, वहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय द्वारा बताया गया था कि कर्ण का जो वर्ग होता है शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। तो ये आपका कर्ण है, ये आपका लंब है, ये आपका आधार है, ठीक है। कर्ण दिया हुआ है, इसका जो लंब दिया हुआ है, आधार आपको ज्ञात करना है, ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार। तो यहाँ पे हम पहले थोड़ा सा दर्शाएँगे, लिखेंगे कि ओ पी लंब पी क्यू, ओ पी किस पे लंब है, पी क्यू में लिखेंगे ओ पी लंब पी क्यू, ठीक है। चूंकि यहाँ पे लिखेंगे हल, ठीक है, यहाँ पे कुछ भी सॉल्व, ओ पी लंब पी क्यू, और फिर लिखेंगे यहाँ पे क्या बन रहा है हमारा नब्बे डिग्री बन रहा है, तो इसको भी दर्शा देंगे कि कोण, कोण ओ पी क्यू कितना है, नाइन्टी डिग्री। फिर लिखेंगे हम यहाँ पे कि समकोण त्रिभुज, ये आपका क्या बन रहा है, समकोण त्रिभुज बन, कोण त्रिभुज ओ पी क्यू में, समकोण त्रिभुज ओ पी क्यू में, ये समकोण त्रिभुज है, इसी कारण हम पाइथागोरस प्रमेय का फॉर्मूला जो होता है उसे हम लगा देंगे जो उसने कहा था, ठीक है। तो वो क्या बताए थे कि कर्ण का वर्ग यानी कि ओ क्यू का वर्ग, ओ क्यू का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्ग, शेष दो भुजाओं के वर्ग, ठीक है, दो भुजाओं के वर्ग के योग के योग के बराबर होते हैं, ठीक है, ये कहा था। तो इसको यहाँ पे बिठा लेंगे और फिर सॉल्व कर लेंगे। तो ओ क्यू दिया हुआ है कितना, बारह, तो बारह का स्क्वायर बराबर ओ पी के फाइव का स्क्वायर प्लस पी क्यू नहीं दिया हुआ है तो पी क्यू को रहने देंगे हम। तो यहाँ पे देखेंगे बारह का स्क्वायर और फिर जब ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस में, यहाँ पे क्या बचेगा, फाइव क्यू का स्क्वायर। ये स्क्वायर को हम इस तरफ कर लेंगे, ठीक है। तो पहले इसको गुना कर लेते हैं, बारह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ चौवालीस, और पाँच का स्क्वायर कितना होता है, पच्चीस, बराबर पी क्यू स्क्वायर इधर आएगा तो रूट में इसको हम क्या करेंगे फिर घटा देंगे, घट रहा है तो घटा देंगे, तो पी क्यू बराबर रूट एक सौ चौवालीस में पच्चीस घटेगा तो आपका आ जाएगा एक सौ उन्नीस, ठीक है। और इसका वर्गमूल नहीं निकलता है तो आपका यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल सवाल था, कुछ कुछ नहीं था सवाल में, ठीक है। आप तो ऐसे भी कर सकते थे कि पी क्यू को निकालना है तो पी क्यू को हम यहाँ पे लिख लेंगे और फिर ओ क्यू में O Q square minus O P का स्क्वायर इस तरह से कर सकते हैं। फिर डायरेक्ट यहाँ पे मान रख के निकाल लेंगे इतना बराबर इतना, ठीक है। तो ये हो गया आपका। तो अब हम नेक्स्ट सवाल चार नंबर सवाल देखते हैं।
अब हम सवाल नंबर चार को सॉल्व करेंगे। इसमें क्या कह रहा है, बहुत ही सवाल इजी है, सवाल में कुछ नहीं है, बस फिगर बना के दिखा देना है। तो यहाँ पे क्या कहा गया, एक वृत्त खींचिए। तो एक वृत्त खींच लेते हैं पहले हम। तो ये आपका एक वृत्त हो गया है, ठीक है। आप वृत्त अच्छे से बना लीजिएगा चाप से। तो एक वृत्त खींचिए और दो एक दी गई रेखा के समांतर है, और यहाँ पे एक रेखा दी गई है, ठीक है, दो दो रेखा, ठीक है, दो रेखा में एक दी गई रेखा, एक रेखा दी गई है। तो हम मान के चलते हैं कि ये रेखा जो है आपका इस तरह से दिया गया है। आप सटा लीजिएगा, ये थोड़ा फोक हो गया है, आप इसे सटा के लीजिएगा। ये दी गई रेखा, दी गई रेखा के समांतर दो ऐसी रेखाएँ खींचिए के समांतर दो ऐसी रेखा खींचना है जिसमें कि उनमें से एक स्पर्श रेखा हो और दूसरी छेदक रेखा हो, ठीक है। आपको यहाँ पे दो रेखा ऐसा खींचना है जो कि एक छेदक रेखाएँ बन जाए और एक स्पर्श रेखाएँ बन जाए, और स्पर्श रेखा भी वैसा कि ये इसके समांतर हो जाए। तो एक हम स्पर्श रेखा यहाँ पे दे देंगे, ये आपका स्पर्श रेखा होता है। तो ये क्या हो गया, इसके समांतर हो गया। और एक क्या बोला गया है, छेदक रेखा। तो छेदक रेखा क्या होता है हमारा, जो कि दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करें, यानी कि हम यहाँ पे इस तरह से कर देंगे। तो ये हमारा क्या हो गया, छेदक रेखा, ये हमारा क्या हो गया, स्पर्श रेखा, इसके समांतर। तो अब हम सवाल को पढ़ते हैं। एक वृत्त खींचिए और दो एक दी गई स्पर्श रेखा, एक दी गई स्पर्श रेखा, स्पर्श सॉरी एक दी गई रेखा के समांतर दो ऐसी रेखाएँ खींचिए कि उनमें से एक स्पर्श रेखा हो और एक दूसरी छेदक रेखा हो। तो आपने खींच लिया, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको नाम दे देना है कि ए बी, ठीक है, और यहाँ पे दे देना है सी, इसको डी, इसका नाम क्या दे देंगे हम, ई और एफ। तो यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। बस इतना सही था और कुछ नहीं था। तो यहाँ पे आपका टेन पॉइंट वन जो होता है ख़त्म हो जाता है। और कल से आई मीन आपके अगले वीडियो में आपको टेन पॉइंट टू देखने को मिलेगा, ठीक है। उसमें हम सब बहुत सारे आपका होगा तो उसे हम समझेंगे। बहुत ही आपका वो क्वेश्चन जो है आपका पाँच नंबर क्वेश्चन में आएंगे, पूछे जाएंगे। बहुत ही ईजी है और ख़ास तौर पर उसमें से आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन जो भी दिया हो उसको आप ध्यान से पढ़िएगा तो उसमें आपका ऑब्जेक्टिव एक छुपा रहता है। तो टेन पॉइंट टू में जो है आपका जितना भी सवाल है सब में आपका ऑब्जेक्टिव छुपा होगा सिर्फ सवाल में। तो आप सवाल को ध्यान से ध्यान में रखेंगे और फिर उसे हम सॉल्व करना भी सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, thank you. और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.